Good morning guys, welcome to Vidya twenty four. So guys, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे जैक क्लास टेंथ साइंस का चैप्टर सिक्स। चैप्टर का नाम है जैव प्रक्रम। ये पार्ट फोर है। Part one, part two, part three में इस चैप्टर से रिलेटेड बेसिक जो भी चीज़ें हैं उनके बारे में हम लोग डिस्कस कर चुके थे। विषमपोषी किसे कहते हैं, स्वपोषी किसे कहते हैं, किस तरह से प्रकाश संश्लेषण विधि के जरिए पेड़ पौधे अपना भोजन बनाते हैं, इन सब के बारे में डिस्कस कर चुके हैं। पार्ट थ्री में हम लोग डिस्कस किए थे कि मानव किस प्रकार से पोच भोजनों का पोषण करता है, उसका पाचन करता है और फिर अवशोषण किस प्रकार से करता है। आज हम लोग इस पार्ट में यानी कि पार्ट फोर में हम लोग डिस्कस करेंगे श्वसन के बारे में। तो पोषण प्रक्रम के दौरान ग्रहण की गई खाद्य सामग्री का उपयोग कोशिकाओं में होता है, ये बात सही है, जिससे विभिन्न जैव प्रक्रमों के लिए ऊर्जा प्राप्त होती है। अब जैव प्रक्रम यानी कि जीवित रहने के लिए जो कार्य किया जाए वो जैव प्रक्रम है, जैसे कि सांस लेना, जैसे कि पोषण करना, ठीक है, पाचन करना, मोमेंट हो गया, ये सब जीवित रहने के लिए जो प्रक्रम है उसको जैव प्रक्रम करेंगे। और इन सब को कार्य करने के लिए ऊर्जा की ज़रूरत पड़ता है और ऊर्जा तभी बनता है जब हम लोग भोजन खाते हैं और सांस लेते हैं, ठीक है। पूरा ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिकाओं में भोजन के विखंडनों विखंडन को कोशिकीय श्वसन कहते हैं। यहाँ पे दो क्वेश्चन होता है कि श्वसन क्या है और कोशिकीय श्वसन किसे कहते हैं। तो ऊर्जा उत्पादन के लिए, किसके लिए? ऊर्जा उत्पादन के लिए कोशिकाओं में भोजन के विखंडन को कोशिकीय श्वसन कहते हैं। कहने का मतलब है कि हम लोग खाना खा लेते हैं, खाना खाने के बाद वो क्या करता है कि पाचन होता है, पाचन होने के बाद वो अवशोषण किया जाता है। तो अवशोषण किस प्रकार से होता है? कहने का मतलब ये है कि जब भी भोजन हम लोग खाना खाते हैं, भोजन खाते हैं तो ये भोजन स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है और हम लोग जानते हैं कि स्मॉल इंटेस्टाइन में विली होता है, यानी कि दीर्घ रोम होता है जो कि उंगली जैसा प्रबद्ध होता है। तो इस दीर्घ रोम के जरिए श्वसन पोषण का अवशोषण किया जाता है। किसके फॉर्म में? तो ग्लूकोज के फॉर्म में। पिछली क्लास में हम लोग डिस्कस कर चुके थे ग्लूकोज का फॉर्मूला और यहाँ पर भी ग्लूकोज का फॉर्मूला दिया हुआ जो कि C six H twelve O six, ठीक है, ये ग्लूकोज का फॉर्मूला है। यानी कि जो भी हम लोग खाना खाते हैं उसका लास्ट प्रोडक्ट ग्लूकोज होता है और ये दीर्घ रोम के जरिए ये ग्लूकोज जो है वो ब्लड में मिलाया जाता है, ठीक है ना। जैसे ये ग्लूको ग्लूकोज ब्लड में मिलता है ठीक है। तो ब्लड में मिलने के बाद जो वर्क होता है, जो कार्य होता है ऊर्जा उत्सर्जन से रिलेटेड, उसको बोलेंगे कोशिकीय श्वसन। क्लियर है। तो ये तीन प्रकार को होता है। ये ग्लूकोज जो है वो कोशिकीय द्रव के साथ मिल करके पायरुवेट और ऊर्जा का निर्माण करता है। किसका निर्माण करता है? पायरुवेट और ऊर्जा। ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ये होता है। दूसरा है ऑक्सीजन के अभाव में और ऑक्सीजन की उपस्थिति में। ठीक है, तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ये कोशिकीय श्वसन का किस में होता है? तो अगर बात कर चुके हैं यहाँ पर, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में ऊर्जा का जो उत्सर्जन होता है वो यीस्ट और किण्वन में होता है। तो किससे, किस प्रकार से? तो एथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड प्लस ऊर्जा, ये तीनों मिलता है, ठीक है ना, और एनर्जी का निर्माण करता है। कहाँ पर? यीस्ट में। अच्छा, ऑक्सीजन के अभाव किसमें होता है? तो हमारी पेशी कोशिका में, जिसमें लैक्टिक अम्ल और ऊर्जा का निर्माण करता है। ये कब होता है? जब एटीपी बन जाता है और वो एटीपी जब बर्न होता है। इसको अगर क्लियर तरीका से समझाया जाए तो सबसे पहले क्या होता है, जैसे हम लोग खाना खाते हैं, खाना खाने के बाद उसका प्रोडक्ट बनता है glucose C six H twelve O six. अब इस पर जब ऑक्सीजन के कांटेक्ट में ये ग्लूकोज आता है तो ये ऑक्सीजन क्या करता है, ग्लूकोज को तोड़ता है, और तोड़ने के बाद वाटर मतलब एच टू ओ, एनर्जी यानी कि ए टी पी, ठीक है, और लैक्टिक एसिड, ठीक है। लैक्टिक एसिड ना बना करके वो क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है। क्लियर है, क्या क्या बनाता है? तो वाटर बनाता है प्लस एटीपी बनाता है प्लस कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है, राइट। एटीपी तो सेल के माइटोकॉन्ड्रिया में जा कर के स्टोर हो जाता है, वाटर हमारे ब्लड में मिल जाता है और वापस बाद में वो आ, यूरिन बनता है। एक्चुअल में फ़िल्टर होने के बाद किसके ज़रिए फ़िल्टर होता है, तो किडनी के ज़रिए ये फ़िल्टर होकर के यूरिन फॉर्म बन जाता है, ठीक है। और सी ओ टू जो होता है वो वापस लंग्स के ज़रिए, नाक के ज़रिए बाहर आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ बताया गया है कि अगर वो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में हो जाए तो यीस्ट में किण्वन होता है, ऑक्सीजन के अभाव हमारे मांसपेशी में होता है। अगर ऑक्सीजन का अभाव हो जाए हमारे मांसपेशी में तो लैक्टिक एसिड जमा होना लगता है। एनर्जी तो प्रोड्यूस होता ही है, बट लैक्टिक एसिड जमा होना स्टार्ट कर जाता है। और जब कभी भी हमारे बॉडी में लैक्टिक एसिड बनता है, हमारा बॉडी जो है वो बहुत ज़्यादा पेनफुल होने लगता है, थकावट सा महसूस होता है।
तभी तो कभी भी जब हम लोग बहुत ज़्यादा वर्क करते हैं तो अधिक वर्क करने पर लैक्टिक एसिड जमा हो जाता है हमारे बॉडी में, और इसी लैक्टिक एसिड जमा होने के कारण हम लोग थकावट सा और दर्द सा महसूस होता है। तभी हम लोग हफने लगते हैं या फिर रेस्ट करने का मन करता है या फिर हम लोग रेस्ट करते हैं, राइट। चलिए, और ये तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड, जल और ऊर्जा का निर्माण होता है, जो कि हमारे माइटोकॉन्ड्रिया में जाकर के एटीपी स्टोर होता है। एक क्वेश्चन यहाँ पे आ सकता है कि एटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है। तो एटीपी का फुल फॉर्म एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। क्या होता है? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। आप लोग नोट्स में इसको लिख लीजिए। एटीपी का full form adenosine, adenosine triphosphate, right. अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि श्वसन जो होता है वो दो प्रकार का होता है। एक होता है वायवीय श्वसन, एक होता है अवायवीय श्वसन, राइट। वायवीय श्वसन का मतलब होता है कि वायु, वायु की उपस्थिति यानी कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में श्वसन हो, और अवायवीय श्वसन का मतलब होता है ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जो श्वसन हो, ठीक है। तो वायवीय श्वसन होता है ऑक्सीजन की उपस्थिति में, ग्लूकोज का पूर्ण उपचयन होता है और इसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड, एच टू ओ, पानी और ऊर्जा मुक्त होता है, और ऊर्जा जो है वो एटीपी के फॉर्म में बनता है, राइट। चलिए, यह कोशिका द्रव व माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। कोशिका द्रव को साइटोप्लाज्म बोला जाता है और माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। माइटोकॉन्ड्रिया को इसीलिए कोशिका का बिजली घर भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि माइटोकॉन्ड्रिया में ही एनर्जी जो है वो एटीपी के फॉर्म में स्टोर होता है, ठीक है। अधिक ऊर्जा उत्पन्न होता है, कितना होता है? तो 36 एटीपी, ठीक है। एक बार में 36 एटीपी का निर्माण होता है, है ना, कहाँ पर? मानव। अच्छा, उसके बाद बात कर लेते हैं कि अवायवीय श्वसन। तो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जो श्वसन हो वह अवायवीय श्वसन होता है। ग्लूकोज का अपूर्ण अपचयन होता है, पूरी तरह से अपचयन नहीं होता है, और इसके कारण इसमें एथेनॉल, लैक्टिक एसिड और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ साथ ऊर्जा मुक्त होती है। केवल इसमें कोशिका द्रव में ही होता है ये अवायवीय श्वसन, ठीक है। और इसमें कम से कम टू एटीपी खर्च होता है। एक्चुअल में जो हम लोग खाना खाते हैं उसमें से टोटल थर्टी एट एटीपी बनता है। थर्टी एट एटीपी में से जो एनर्जी बनता है वो थर्टी सिक्स का, और टू जो बच गया वो आपका अवायवीय श्वसन में यूज हो जाता है। अधिकतर यीस्ट में इस प्रकार का श्वसन होता है, ठीक है। तो वायवीय अवायवीय में अंतर पूछ सकता है, आप लोग को बढ़िया तरीका से नोट्स बनाना है। हम लोग बात कर लेते हैं मानव श्वसन तंत्र के बारे में कि मानव श्वसन तंत्र जो होता है वो एक्चुअल में किस प्रकार से है। सबसे पहले नासा द्वार, जो नाक होता है, ठीक है, जो नाक होता है ये नासा द्वार, नासा द्वार से ग्रसन, ग्रसनी में जो है वो सांस हवा जाता है, ऑक्सीजन, ठीक है, नासा द्वार से ग्रसनी में जाता है, दस उसके बाद कंठ में जाता है, कंठ के बाद श्वास नली में जाता है, श्वास नली के बाद स्व श्वास नली है, श्वसनी में जाता है, फिर श्वसनिका में जाता है, उसके बाद फुफ्फुस का मतलब होता है फेफड़ा, फेफड़ा में जाता है, कुपिका कोश में जाता है, और फिर लास्ट में रुधिर वाहिकाएँ, रुधिर वाहिकाएँ यानी कि शिरा या धमनी में जाता है। ठीक है, तो ये पूरा प्रोसेस है आपका ऑक्सीजन का हमारे फेफड़े से हमारे नाक के जरिए फेफड़े से होते हुए ब्लड वेसल्स में जाना। ठीक है, ये पूरा वे रास्ता है। सबसे पहले नासा द्वार, फिर ग्रसनी, ग्रसनी के बाद ग्रस नली, ठीक है, ग्रस नली के बाद यहाँ पे कहाँ पे जाएगा तो श्वसन, श्वसन के बाद कुपिका, एक्चुअल में फुफ्फुस में, फिर श्वसन, फिर कुपिका में, ठीक है, उसके बाद अंदर कुपिका के बाद यहाँ पर जो होता है वो कैपिलरीज होता है, ठीक है ना। कैपिलरी के जरिए ये क्या करता है, सी ओ टू और ओ टू का आदान प्रदान करता है, और यही कैपिलरीज जो है उसमें आर्टरी और वेंस जुड़ा रहता है। कैपिलरी के जरिए ऑक्सीजन जो है वो आर्टरी और वेंस में जाना स्टार्ट करता है, राइट। तो ये आपका पूरा का पूरा डायफ्राम, ये जो पिक्चर है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पिक्चर को आप लोग को ड्रॉ करना है। एक पाचन तंत्र, मनुष्य के पाचन तंत्र बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि पार्ट थ्री में डिस्कस किए थे, और इसमें जो है ये इंपॉर्टेंट है, इस फिगर को ढंग से करनी है आप लोगों को प्रैक्टिस। नेक्स्ट देख लेते हैं कि मानव श्वसन क्रिया। तो मानव श्वसन क्रिया क्या होता है, तो एक तो है आपका अंतःश्वसन, एक होता है उच्छ्वसन। ठीक है, अब इन दोनों में अंतर आ सकता है, जिस तरह से लिखा गया है सेम इसी तरह आप लोगों को क्या करना है, नोट्स बनाना है कि अंतःश्वसन के दौरान वक्षीय गुहा फैलता है, फैलती है, ठीक है, मतलब कि एक होता है इनहेलेशन और एक होता है एक्सहेलेशन, मतलब कि ऑक्सीजन का अंदर आना, नाक के जरिए ऑक्सीजन का अंदर आना, ठीक है ना, अंतःश्वसन कहलाता है। और वापस से फेफड़े से नाक के जरिए हमारे एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करना, इसको बोला जाता है क्या, उच्छ्वासन, एक्सहेलेशन, इनहेलेशन, राइट। चलिए अब यहाँ पे कुछ पॉइंट्स जो है उसको पढ़ लेते हैं कि वक्षीय गुहा फैलती है जब अंतःश्वसन होता है तो, और यहाँ पर है कि वक्षीय गुहा अपने मूल आकार में वापस आ जाती है जब उच्छ्वसन होता है तो। पसलियों से संलग्न पेशियाँ सिकुड़ती है लेकिन यहाँ पर शिथिल हो जाती है, ठीक है, फैलती है। अच्छा, नेक्स्ट देख लेते हैं कि वक्ष ऊपर और ऊपर और बाहर की ओर गति करता है, लेकिन यहाँ पर वक्ष अपने स्थान में वापस आ जाते हैं। ठीक है, चलिए तो हम लोग सांस ले करके सांस छोड़ करके भी समझ सकते हैं कि क्या एक्टिविटीज़ होता है हमारे चेस्ट में, राइट। चलिए तो इन सबको अच्छी तरीक़ा से आप लोग को याद करनी है। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं कि अंतःश्वसन सांस द्वारा वायुमंडल से गैसों को अंदर ले लेना और उच्छ्वसन का मतलब होता है फेफड़ों से वायु या गैस को बाहर निकालना, जैसे कि अभी हम लोग इस चीज़ को डिस्कस कर चुके हैं। अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट क्या है कि स्थलीय जीव श्वसन के लिए वायुमंडल से ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं, स्थलीय जीव, और किन के जरिए? फेफड़ों के जरिए मैक्सिमम। और जो जीव जल में रहते हैं, है ना, वे जल में विलेय ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं, यानी कि जैसे कि मछली हो गया, वो सांस कैसे लेते हैं? तो गिल्स के जरिए सांस लेते हैं, लेकिन पानी में जो है बहुत सारे ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स घुले रहते हैं, उसी मॉलिक्यूल्स को वो ट्रैप कर लेते हैं अपने गिल्स के जरिए और सांस लेते हैं, राइट। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास। Thank you.